Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज भी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही useful kitchen tips and hacks, जिससे आपके घर और किचन के सभी मुश्किल काम होंगे बहुत ही आसान। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो मेरी आज की पहली टिप आती है लाल मिर्च को लेकर के। यहाँ पर देखिए एक बर्तन में थोड़ा सा पानी में पहले से ही गर्म करने के लिए रखी हुई थी। पानी जैसे ही थोड़ा सा गर्म हो जाए तो आप लाल मिर्च डाल दीजिए। यहाँ पर आप जितना क्वांटिटी में लाल मिर्च लेना चाहते हैं ले सकते हैं। अब हमें क्या करना है, दो से तीन मिनट के लिए इसे खूब अच्छी तरीके से बॉयल कर लेना है। अब देखिए होता क्या है, लाल मिर्च कई बार हम सब्जी के कलर के लिए डालते हैं, लेकिन कुछ लोगों को ना इसकी जो तीखेपन होता है, तीखा बिल्कुल पसंद नहीं होता है, या फिर लाल मिर्च पाउडर या फिर साबुत लाल मिर्च का यूज़ करने से कई बार गैस एसिडिटी जैसे समस्या देखी जाती है। तो सब्जी की अच्छी कलर के लिए अगर आपको लाल मिर्च का यूज़ लेना है और इसका तीखापन या फिर हेल्थ प्रॉब्लम से अगर आप बचना चाहते हैं तो आप लाल मिर्च का यूज़ इस तरह से कीजिएगा। इस तरह अच्छे से इसे बॉयल करने के बाद अब इसका पेस्ट बना लीजिए। इससे आपका सब्जी के कलर भी बहुत बढ़िया तरीके से आ जाएगा। दूसरी चीज़, आपको गैस एसिडिटी जैसे समस्या भी नहीं होगी और सबसे अच्छी बात है इसकी जो तीखापन है वो भी बहुत हद तक कम हो जाएगा। तो जब भी आप लाल मिर्च का यूज़ लें तो इस तरह से लिया कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ ये ट्रिक आपका बहुत काम आएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगली यूज़फुल ट्रिक। तो यहाँ पर देखिए एक बाल्टी में हमने लिए हैं पानी, आधा बाल्टी पानी हमें लेना है, एक चम्मच उस पर नमक डाल देना है, हाफ चम्मच के करीबन बेकिंग सोडा यानी कि मीठा सोडा का यूज़ लेना है और उसके बाद एक ढक्कन वाइट विनेगर यानी कि जो खान चाइनीज़ खाना वगैरह पे हम यूज़ करते हैं वाइट विनेगर का यूज़ ले लीजिएगा। उसके बाद थोड़ा सा कंफर्ट का यूज़ भी हम कर लेंगे। अब देखिए इतनी सारी चीज़ों को ऐड करने के बाद मिक्स कर दीजिएगा पानी के साथ ताकि अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। अब देखिए जैसे कि जब हम घर पे पोछा लगाते हैं, खासतौर में बारिश के दिनों में अगर आप घर पे पोछा लगाते हैं तो आप सिंपल पानी से पोछा बिल्कुल भी ना लगाएँ। इस तरह से अगर पानी में सारी चीज़ों को डाल के पोछा लगाएँगे तो एक तो देखिए बारिश के दिनों में बहुत जहरीले जहरीले कीड़े मकोड़े, मक्खी मच्छर बहुत ज़्यादा होते हैं, तो उनसे भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। दूसरी चीज़ यहाँ पर आपके फर्श में किसी भी तरीके की दाग धब्बे रहेंगे वो भी साफ़ हो जाएंगे, क्योंकि बेकिंग सोडा जो है ना वो बहुत बढ़िया तरीके से क्लीनिंग का काम करता है। यहाँ पर विनीगर का यूज़ किया है जो कि मक्खी मच्छर को पूरी तरीके से दूर भगाने में बहुत ज़्यादा मददगार होता है। कॉम्फर्ट का यूज़ किए हैं जो कि बैड स्मेल को दूर करके भीनी भीनी सी पूरे ही घर पे बहुत अच्छा सा खुशबू ले आएगा और नमक जो कि है वो नेगेटिविटी को दूर करेगा। तो इस तरह से पोछा लगाते टाइम ये छोटा सा काम अगर आप कीजिएगा तो आपकी जो घर है चमाचम और सुरक्षित रहेगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगली यूज़फुल ट्रिक। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह का वाइट शू जो कि स्कूल गोइंग बच्चे वेयर करते हैं, लेकिन होता क्या है इस तरह का वाइट शू बहुत जल्द और बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं।
वाइट पे किसी भी तरीके के दाग आसानी से छूटता भी नहीं है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बताऊँगी एक यूज़फुल सा ट्रिक, आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये जो शू है चमाचम चमक जाएगा। तो इसके लिए एक मग्गा पानी ले लीजिए, पानी से आप इस तरह से शू को पहले गीला कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद आपको लेना है विनीगर। तो अब आपको इस तरह से देखिए विनीगर को शू के ऊपर आपको डाल देना है। पहले आप याद रखिएगा कि आपको शू को ना गीला कर लेना है, नहीं तो बहुत ज़्यादा आपको विनीगर की ज़रूरत पड़ेगी। तो इस तरह से ना एक से डेढ़ ढक्कन ही विनीगर लगता है। शू पर विनीगर लगाने के बाद आपको लेना है एक ब्रश, तो कपड़े धोने वाला ब्रश ले लीजिएगा। और मैंने ना थोड़ा सा डिटर्जेंट पाउडर ब्रश पे लगा ली थी, साबुन वगैरह भी लगा सकते हो आप। उसके बाद ना आपको इस तरह से रब करना है। तो इस तरह से रब करते साथ ही जूते में लगी हुई जितने भी गंदगी रहेंगे वो बहुत ही आसानी से क्लीन हो जाएँगे। यहाँ पर आपको ना ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस आपको हल्का सा ब्रश को चला लेना है। उस, उसके बाद शू को पानी से धो लीजिएगा तो आपकी जो वाइट शू है ना वो चमाचम चमक जाएगा, है ना कितना यूज़फुल सा ट्रिक। तो चलिए अब देख लेते हैं अगली यूज़फुल ट्रिक। देखिए झाड़ू का यूज़ तो हम सभी लोग करते हैं, खासतौर में फूल झाड़ू का यूज़ तो लगभग डेली दो टाइम तो मिनिमम होता ही होता है। लेकिन कई बार क्या होता है, झाड़ू लगाते टाइम झाड़ू पर मीठा चीज़ कुछ लग जाता है, या फिर जैसे कि अभी बारिश के दिन है, बारिश के दिनों में चींटियाँ घर पर बहुत ज़्यादा देखी जाती है। तो होता क्या है, इस तरह से ना झाड़ू पर चींटियाँ वगैरह बहुत ज़्यादा लग जाती है। तो इस तरह से हम झाड़ू का यूज़ ढंग से नहीं ले पाते हैं और झाड़ू को ना खोखला कर देती है चींटियाँ, और बार-बार झाड़ू को धोने से भी झाड़ू ख़राब हो जाती है बहुत जल्द। तो इसके लिए एक यूज़फुल सा ट्रिक आपको लेना है तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर लीजिएगा तो काफ़ी रहेगा। तो इस तरह से झाड़ू के चारों ओर आपको लाल मिर्च पाउडर का छिड़काव कर देना है, ठीक है। और लाल मिर्च पाउडर डालने के साथ ही साथ आपको टेलकम पाउडर भी ले लेना है। टेलकम पाउडर इसके ऊपर से इस तरह से लगा दीजिएगा। ये एक बहुत ही बढ़िया सा सॉल्यूशन है किसी भी तरीके की आ, मतलब कीड़े मकोड़ों को या फिर चींटियों को भगाने के लिए बहुत कारगर सॉल्यूशन है। तो इस तरह से आपकी झाड़ू आप पूरी तरीके से सेफ हो जाएँगे। लेकिन रात के टाइम इस सॉल्यूशन को आपको झाड़ू पर लगा लेनी है, इससे बहुत अच्छा वर्क मिलेगा। तो चलिए आप देख लेते हैं अगली यूज़फुल ट्रिक। तो जब भी हम कढ़ाई में खाना वगैरह बनाते हैं तो तेल के छींटे वगैरह लगता है, या फिर जो भी हम खाना वगैरह बनाते हैं वो तले में जाके गिरता है, या फिर कई बार जब गैस ख़त्म होने पे होता है तो आपने देखे होंगे लाल लाल फ्लेम से जलने लगती है और बहुत कालिक भी छोड़ने लगती है। तो इस केस में क्या होता है, कढ़ाई की तली वाली पार्ट बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं, बहुत चिपचिपी हो जाता है। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊँगी एक यूज़फुल सा ट्रिक। आपको क्या करना है, लेना है साबुन। यहाँ पर चाहे तो आप बर्तन मांजने वाला साबुन ले सकते हो या फिर नहाने वाला साबुन भी ले सकते हो। कढ़ाई को आपको इस तरह से गीला कर लेना है और बस साबुन को इस तरह से कढ़ाई की तली में घिस लेना है। तो ये खाना बनाने से पहले यह काम कीजिएगा, तो इससे क्या होगा, साबुन की एक परत इसकी तली में लग जाएगा। तो कई बार होता है ना, आप चाहें तो जो नहाने वाला साबुन जो छोटे-छोटे टुकड़ों में हो जाता है, गल जाता है, तो उन्हें हम सभी लोग फेंक ही देते हैं, तो उन साबुन का यूज़ भी आप कर सकते हो, ठीक है। बस आपको इस तरह से लगा देनी है। तो आपको ना बहुत ज़्यादा साबुन भी नहीं लगाना है। और उसके बाद जब आप इस तरह से इस कढ़ाई का यूज़ लेकर के खाना बनाओगे तो इसकी तली में जैसे कि आप देख सकते हैं साबुन की एक परत, एक लेयर सी जम चुकी है। तो इससे क्या होगा, आपकी जो कढ़ाई है वो पूरी तरीके से साफ़ रहेगा और इस पर ना कोई कालिक जम पाएगा, ना कोई तेल चिपचिपी, किसी भी तरीके की कोई गंदगी नहीं जम पाएगा और मांजते टाइम भी बहुत आसान होगा। तो है ना कितना यूज़फुल सा ट्रिक। तो चलिए अब देख लेते हैं अगली यूज़फुल ट्रिक। तो यहाँ पर हमने लिए हैं एक कटोरी। अब हमें लेना है दो चम्मच डिटर्जेंट पाउडर। तो आमतौर में जो डिटर्जेंट पाउडर आप यूज़ करते हो बस आपको वही वाला डिटर्जेंट पाउडर ले लेना है, ठीक है। अब देखिए दो चम्मच डिटर्जेंट पाउडर के हिसाब से, मतलब इस रेशियो के हिसाब से आपको एक चम्मच मीठा सोडा ले लेना है। फिर उसके बाद हमें लेना है एक चम्मच सादा नमक। तो यहाँ पर देखिए दो चम्मच डिटर्जेंट पाउडर, एक चम्मच बेकिंग सोडा और एक चम्मच सादा नमक। इन तीनों चीज़ों को ड्राई फॉर्म में आपको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। तो इस तरह देखिए बहुत ही पावरफुल सॉल्यूशन बनके तैयार हो जाता है, क्योंकि बेकिंग सोडा किसी भी तरीके की गंदगी, मैल को बहुत ही अच्छी तरीके से साफ करता है। अब देखिए इस सॉल्यूशन को हमें यूज़ कैसे करना है। एक बाल्टी कपड़े के हिसाब से आपको एक गिलास पानी लेना है, दो चम्मच इस सॉल्यूशन को उस पानी में डाल देना है और खूब अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है, ठीक है। आपको इसी तरह से इसे यूज़ करना है। तो होता क्या है, कई बार कपड़े जब बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं, उसकी गंदगी आसानी से छूटता भी नहीं है, या फिर हमारे पास कुछ ऐसे कपड़े होते हैं जैसे कि वाइट कलर के कपड़े बहुत जल्द डल पड़ जाते हैं, या फिर वाइट कपड़े की जो गंदगी है ना आसानी से छूटता भी नहीं है, या फिर शर्ट में जो कॉलर की गंदगी होता है वो बहुत ज़िद्दी होता है, आसानी से उसे साफ भी नहीं किया जाता है। या फिर कई बार जब हम नए कपड़े खरीदते हैं तो नए कपड़े में से कलर छूटने लगता है, तो नए कपड़े की कलर को पक्का करने के लिए भी ये सॉल्यूशन बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। यहाँ पर देखिए आपको अगर आप मशीन में कपड़ा धो रहे हैं तो मशीन में इस सॉल्यूशन को आप इस तरह से डाल दीजिएगा और इस सॉल्यूशन का यूज़ आप सभी तरीके की मशीन में कर सकते हो, या फिर अगर आप हाथ से कपड़ा धो रहे हो तब भी आपको इस तरह से इस सॉल्यूशन को अच्छे से घोल लेना है, उसके बाद यूज़ करना है। तो इस सॉल्यूशन से आपके गंदे से गंदे कपड़े भी बहुत ही अच्छी तरीके से साफ़ हो जाएंगे, वाइट कपड़े की चमक भी बहुत अच्छे से आ जाएंगे, साथ के साथ नए कपड़े के कलर भी पक्के हो जाएंगे, क्योंकि जितने भी चीज़ें हमने ऐड की हैं सारी चीज़ें कपड़े के लिए बहुत यूज़फुल रहता है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो बहुत ही यूज़फुल है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends and thanks for watching.